84 पुलिस ने गेंजी गाटे के पास लोट की नियत से कार पर पत्राव करने वाले तीन शातिर बदमासों को गिरफतार कर लिया है थानाधिकारी रिजवान खान ने बताया कि विकास्तनकर निवासी प्रदीप पुत्र गटुलाल कलाल ने थाने में रिपोर्ट दर्ज करवा कर बताया कि 13 जुलाई की रातरी को कार लेकर डुंगरपुर की तरब जा रहा था कि रात करीब 9 बजे के लगबग गेंजी गाटे के निकट कार लेकर पहुंचा तो वहाँ पांच व्यक्ति कार के सामने आ गए और कार को रुकवा दिया शराब के लिए पैसे मांगे नहीं देने पर प्रदीप कलाल के साथ मारपीट करना शुरू कर दिया पुलिस ने मामला दर्ज कर जाच अनुसंदान प्रार्म किया पुलिस ने दबिजदी तो तिनो आरोपी गण पुलिस का जापता देख कर भागने लगे जिस पर पुलिस ने तिनो आरोपीओं को अमरपुरा निवासी प्रकाश पुत्र दलजी देंडोर अजे पुत्र नातुलाल देंडोर और अलपेश पुत्र गोतमलाल देंडोर को आरोपियों से पुछताज करने पर बताया कि अपने अन्य साथियों के साथ मिलकर शराव के लिए इस गटना को अंजाम देते थे फिलाल तिनों आरोपियों से अन्य जगव पर होई पत्राव की गटनों के बारे में भी जानकारी ली जा रही है साग बड़ा लाइव नियूज से जीतेंदर सिंग चोहान की रिपोर्ट जिलापुली से जिश्क महदे को अउगत करा है जिस पर घटना गंबिरता को देखते हुए जिलापुली से दिख महदे ने तवरित कारवी करने के लिए कहा और विसे स्टिम पर गटन करने के लिए का गया जिस पर थाना अजा से थाना दिका प्टर में ऐसे छधरसिंडी चार्च जोगी वेजा और उनके जापता और सांड़ा से मिल वेस्टेल रहने जवाने अगे आरपी ने मिलकर अरपी गन का पता लगया तो अरपी गावन जोगेजी के पास पर वहां के होना पता चला जिस पोलिस टीम दोहारा आज अरपी गन को गटना में उख पाच और जिसमें परकास पिता दलजी अमरपूरा, अजय पिता नाथला लेंडर अमरपूरा, अलपर शुदा गटन देन अमरपूरा है, इन वेक्तियों ने गटना कारिद करना कबूल किया है, गाडी रोकर शलाप के लिए पेसे मांगना और प्थरवाजी करना अनलोगों ने कबूल पुलिषाना 14 से शेतर में जो पत्थर बाजी घड़नाय घड़ रही है उसके उपर पुलिषाना 14 से द्वारा लगातार कारवे की जा रहे है कारवे की भी जाएगी और भईश्यों में से घड़ना होने से रोखा जाएगा सागवारा लाइव न्यूज जिहां लेटेस्ट खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए धन्यवाद